गुड मॉर्निंग हम लोगों ने लेसन टू लर्न किया था English कोर्स बुक में। अब हम लोग उसके क्वेश्चन आंसर सोल्व करेंगे। है ना? इसके क्वेश्चन आंसर्स में जो सबसे पहले क्वेश्चन आंसर्स हमारे पास है, वो है रेफर टू द कॉन्टेक्स्ट इससे जो हमने स्टोरी रीड की है, उस स्टोरी को ध्यान में रखते हुए, उसको याद करते हुए हमको ये क्वेश्चंस के आंसर्स हमारे को देने होते हैं। क्या क्वेश्चन है पहला? Put a tick in the box if the statement is true and a cross if the statement is false. अगर जो स्टेटमेंट है वो राइट है तो हम लोग उस पर टिक करेंगे और अगर फॉल्स है तो हम उसको क्रॉस करेंगे। इससे पहला स्टेटमेंट हमको दिया है Gulgul has drawn a moon in her summer picture. Gulgul ने जो समर पिक्चर ड्रॉ करी थी, आप लोग देखेंगे बुक में जो समर पिक्चर गुलगुल ने ड्रॉ करी थी ना, this is Gulgul summer picture. ये जो समर पिक्चर थी, समर पिक्चर के अंदर ये मून है कि सन है? ये तो सन है, मून नहीं है तो ये रॉन्ग है, हम लोग यहाँ पर क्रॉस करेंगे। नेक्स्ट में है the ice cream van is green in colour. क्या आइसक्रीम वैन ग्रीन है कलर में? हमने देखा था आइसक्रीम वैन तो व्हाइट कलर की थी। नेक्स्ट है the snowman has a red scarf around the around his shoulder. Shoulder पे स्नोमैन के पास कौन सा स्कार्फ था? रेड था, तो हाँ रेड है हमको दिख रहा है पिक्चर में, तो वो राइट करेंगे। Winter is Gulgul favourite season. Gulgul ने कहा था ना कि मेरे I I love all seasons but winter is my favourite, तो बिल्कुल सही है, विंटर गुलगुल का फेवरेट सीजन हम देंगे। नेक्स्ट हमारे पास है answer these questions in a word और टू। हमको खाली वन और टू वर्ड में आंसर देने, पूरा आंसर नहीं राइट करना है, है ना। तो क्वेश्चन क्या है, how old is Gulgul? Gulgul कितनी बड़ी है? तो उसने पहली बार में आंसर दिया था ना यहाँ पर कि hello friends, my name is Gulgul, I am six years old. तो यहाँ हम लोग आंसर देंगे सिक्स इयर्स, खाली हमको लिखना है six S I X Y R six years. Next है वो tree does the winter drawing है। विंटर ड्राइंग में कौन सा ट्री है? तो हमको दिख रहा है कि वो क्रिसमस ट्री है, हम लोग यहाँ लिखेंगे Christmas tree. What does Gulgul like to do? Gulgul को क्या करना अच्छा लगता है? तो ड्रॉ, तो यहाँ हम लिखेंगे ड्रॉ। फिर what are the children in the monsoon drawing wearing? बच्चों ने क्या पहन रखा है मानसून ड्राइंग में? आप लोगों ने देखा था उन्होंने कलरफुल रेनबो वियर की है, तो हम लोग लिखेंगे कलरफुल रेनबो। अब यहाँ पर हमको थिंक एंड डिस्कस में एक एक्टिविटी करनी है। हमको क्या करना है कि अगर आप गुलगुल की जगह होते और आपको कोई कहता है कि आपको समर ड्राइंग बनानी तो आप एक समर ड्राइंग में क्या ड्रॉ करते, है ना। तो आप सबको क्या करना है, अपने एक बुक के अंदर अपने को समर ड्राइंग बनानी है अपने अपने मन से कि आप लोगों को समर सीजन को ड्रॉ करना हो तो आप लोग उसमें क्या लेंगे, सन लेंगे, आप लोग आइसक्रीम लेंगे, आइस आप वाटरमेलन लेंगे, मैंगो लेंगे, क्या लेंगे आप सन सीजन में। नेक्स्ट हमारे पास आता है स्पेल एंड से।
ये हमारा प्रोनाउंसिएशन का पार्ट है। इसके अंदर हमको क्या करना है, हमको सबसे पहले शॉर्ट ई साउंड के वर्ड्स पढ़ने। शॉर्ट ई साउंड मतलब जिसमें जो ई है उस पर शॉर्ट स्ट्रेस आता है, थोड़ा सा स्ट्रेस हम लोग देते हैं, है ना। जैसे रेड, नेक, शेड, वेट, ये सब शॉर्ट ई साउंड वर्ड्स कहलाते हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी हमको क्या करना है, इन सबको हमको पढ़ना है और जो वर्ड हमको ओड लग रहा है इसमें से, जिसमें ई का साउंड नहीं आ रहा है, उसको हमको क्या करना है, सर्कल करना है। जैसे red, bed, shed, wed, wed में ई का साउंड नहीं है, इसको हम लोग सर्कल करेंगे। फिर इसमें नेक, पैक, डेक, पैक, इसमें जो पैक है ये में ई साउंड नहीं है, इसको हम लोग सर्कल करेंगे। जैसे वेट, बेट, मेट, बेट, ये बेट है ना, तो इसको हम लोग सर्कल करेंगे। इस तरह से पेग, पिग, लेग, बेग, तो ये पिग अलग सा है, अलग साउंड कर रहा है, इसको हम लोग सर्कल करेंगे। अब हम लोग लर्न करेंगे अपोजिट्स, है ना। तो read the following pairs of words, हमको following pairs of words read करने हैं, फिर हमको उनमें क्या कॉम्बिनेशन है, क्या उनमें लिंक है, वो हमको सर्च करना है। जैसे ये हॉट है, ये कोल्ड है, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, है ना। अपोजिट मतलब विपरीत, उल्टा, है ना। इसी तरह से वेट और ड्राई, गीला और सूखा, ये दोनों भी अपोजिट होते हैं। तो what is common in these pairs of words, they are opposite words. क्या कॉमन है इनके अंदर, they are opposite words. A word with a meaning that is completely different from the meaning of another word is called its opposite. जिस एक वर्ड जिसका मीनिंग दूसरे वर्ड के मीनिंग से कंप्लीटली डिफरेंट होता है, बिल्कुल अलग होता है, उसको हम लोग अपोजिट कहते हैं। For example, hot is the opposite of cold and wet is the opposite of dry. अब हमारे पास एक एक्टिविटी है, इसी के लिए हम लोग एक एक्टिविटी करेंगे। एक्टिविटी हमारे पास क्या है, हम लोग देखेंगे अप डाउन, है ना। फिर हमारे पास क्या है, ब्लैक व्हाइट, ये अपोजिट है। अब हमको क्या करना है, match each word to its opposite one has been done for you. आपको जो वर्ड है उसको उसके अपोजिट वर्ड से मैच कराना है। जैसे व्हाइट को मैच कराया हुआ है ब्लैक से, है ना। इसी तरह से बिग है, बिग का अपोजिट होगा स्मॉल, ओपन है तो ओपन का अपोजिट होगा क्लोज। इसी तरह से आपको सारे वर्ड सर्च करने हैं, उनके अपोजिट के साथ उसको मैच कराना है। ओके।